सम्राट चौधरी इतना बोल्ड नेता भाजपा के पास पहले नहीं था, समझिए इस बात को। भाजपा ने सम्राट चौधरी को तैयार किया। क्यों तैयार किया? उनको समझ में आया कि नीतीश कुमार कभी भी इधर उधर कर सकते हैं। उन्होंने प्लान बनाया और प्लान बनाया तो रिजल्ट निकला कुशवाहा का। अब जब नीतीश कुमार आ ही जाएंगे तो सम्राट चौधरी का क्या जरूरत है? सम्राट चौधरी से ज्यादा बर्बाद होंगे शशांक जी ललन सिंह। काहे? नीतीश कुमार सरकार बदलने के बाद सवा साल होने वाला है सरकार बदले हुए, अगस्त में बदला था। सरकार बदलने के बाद पांच बार खुले मंच से यह कह चुके हैं कि ललने बाबू ना हमको बोले कि एनडीए छोड़ के महागठबंधन में चल जाइए, तो ललन बाबू भाजपा की नजर में आ गए हैं। सबसे ज्यादा अमित शाह और नरेंद्र मोदी पर कौन बोला है? वो है ललन सिंह। नीतीश कुमार कुछ नहीं बोलते हैं। तो उपेन्द्र कुशवाहा नीतीश कुमार को कहते हैं, पता है क्या, कि उनका दिमाग खराब हो गया है, वो चीजों को भूलने लगे हैं, वो बिहार को बर्बाद करेंगे, वो हमको अपना राजनीतिक वारिस क्यों नहीं बना दिए। तो ये सब बात भाजपा के खिलाफ तो नहीं है, लेकिन नीतीश कुमार तो ये बात नहीं भूलेंगे। चिराग पासवान के पास बहुत ज्यादा वक्त है और चिराग पासवान का ये वक्त खराब करेंगे नीतीश कुमार। अब कैसे समझ लीजिए आप, तो पहले बात बोल ही दिए, चिराग पासवान क्या किए 2020 में, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। चिराग पासवान कम से कम 15 सीट, माने 15 सीट हम दावा दे रहे हैं, है तो 25 सीट, लेकिन 15 सीट चिराग पासवान ने डायरेक्टली हरवा दिया नीतीश कुमार को। और बाबू नीतीश कुमार, हम फिर बोल रहे हैं, एक आदमी बिहार जैसे राज्य का 18 साल तक मुख्यमंत्री रह जाए, वो आदमी के काबिलियत पे अगर आप शक, शक कर रहे हैं और वो आदमी को आप कमजोर बुझ रहे हैं तो आप बुर्बक हैं। नीतीश कुमार मजाक मजाक में हंसते हुए सम्राट चौधरी को बोल रहे थे कि अरे तुम कहां था हमको पता नहीं है क्या। सम्राट चौधरी खड़े होते हैं, मुख्यमंत्री की आंख में आंख डालते हैं और कहते हैं कि आप कहां थे हमको नहीं पता है क्या, और उठकर चले जाते हैं। सम्राट चौधरी को रोकने के लिए नीतीश कुमार कहते हैं अरे बाबू बैठ जाओ, हम मजाक कर रहे थे, लेकिन सम्राट चौधरी बात नहीं सुनते हैं। आपको लगता है कि नीतीश कुमार बतिया भूल गए होंगे। ललन बाबू नहीं चाहते हैं कि नीतीश कुमार किसी भी हालत में एनडीए में जाए और इसीलिए उनका दम फूलने लगता है। और वो जानते हैं कि गलती से भी अगर पासा पलटा, गलती से भी अगर नीतीश कुमार का मन डोला, वो पलट गए, तब ललन बाबू का राजनीतिक करियर समाप्त होगा और अभी वो सबसे बड़े पद पर हैं। तो उपेन्द्र कुशवाहा डिपेंडेंट है। अब डिपेंडेंट किस पे है? तो महागठबंधन पर तो है नहीं, महागठबंधन से लड़ चुके हैं, नीतीश कुमार को गाली दे चुके हैं, एक तरीके से राजनीतिक गाली कह लीजिए आप। तो कौन बचा? भाजपा। अब जब वो करेंगे गठबंधन तो नीतीश कुमार शर्त रखेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा को हटाइए, और उपेंद्र कुशवाहा कोई बहुत बड़े वोट बैंक के मालिक नहीं है। कुशवाहा समाज भी, पूरा समाज उनको अपना नेता नहीं मानता है। वो एयरपोर्ट पे उतरते हैं चिराग पासवान, अब पहला लाइन बोलबे करते हैं कि नीतीश कुमार इस देश को, इस राज्य को बर्बाद कर दिए, जिस आदमी से बिहार नहीं संभाल पाया वो देश क्या संभालेगा। एक बार तो बोल दिए कि नीतीश कुमार को अमेरिका का राष्ट्रपति बनना चाहिए। राष्ट्रपति वाली जब बात चल रहा था तो उनसे पत्रकार ने पूछा कि क्या आपको लगता है कि नीतीश कुमार भारत के राष्ट्रपति बन पाएंगे? तो कहते हैं कि उनको तो अमेरिका के राष्ट्रपति बनना चाहिए।
अमेरिका
ये बात नीतीश कुमार भूले नहीं है।
जब जब बिहार की राजनीति में ये खबर आती है कि नीतीश कुमार पलटी मारने वाले हैं, तब तब बिहार के चार नेताओं का दम घुटने शुरू हो जाता है। ऐसा लगता है कि वो अब आईसीयू में भर्ती हो जाएंगे, उनका सांस जो है वो फूलने लगता है और वो सोचने लगते हैं कि अब हमारा क्या होगा। इन्हीं चार नेताओं के बारे में चर्चा करेंगे और हमारे साथ प्रशांत राय मौजूद हैं। सबसे पहला नाम आएगा सम्राट चौधरी का, कि जब जब ये खबर आती है कि नीतीश कुमार पलटी मारेंगे तब तब सम्राट चौधरी का जो सांस है वो इतना तेज क्यों हो जाता है। प्रशांत राय जो है बताएंगे कि सम्राट चौधरी इतने मतलब डर क्यों जाते हैं।
सम्राट चौधरी क्या थे शशांक जी? सम्राट चौधरी एगो एमएलसी थे, सम्राट चौधरी एगो मंत्री थे और मंत्री बहुत जल्दी मुख्यमंत्री का ख्वाब नहीं देखता है। नीतीश कुमार जाति से कुर्मी है, सम्राट चौधरी कुशवाहा है, यादव के बाद कुर्मी कुशवाहा मिलाकर सबसे बड़ा गठजोड़ होता है। और जब नीतीश कुमार अलग हुए थे भाजपा से तो भाजपा एक आदमी का तलाश करती है, तलाश पूरा होता है, नाम आता है सम्राट चौधरी। काहे? पहला बात कुशवाहा है, दूसरा बात तनी बोल्ड है, तीसरा बात तनी बहुत उम्मीद से मतलब बहुत तेजी से अपना बात रखते हैं। अब समझिए इस बात को, सम्राट चौधरी का सांस और दम इसीलिए फूलने लगता है और ऊपर नीचे होने लगता है, काहे कि जिस दिन नीतीश कुमार बीजेपी में फिर से आ गए, सम्राट चौधरी मुख्यमंत्री के फेस नहीं रह जाएंगे। पहला बात किस बात की चर्चा होती है? इसी बात की चर्चा होती है कि सम्राट चौधरी इतना बोल्ड नेता भाजपा के पास पहले नहीं था। समझिए इस बात को, भाजपा ने सम्राट चौधरी को तैयार किया। क्यों तैयार किया? उनको समझ में आया कि नीतीश कुमार कभी भी इधर उधर कर सकते हैं। उन्होंने प्लान बनाया और प्लान बनाया तो रिजल्ट निकला कुशवाहा का। अब जब नीतीश कुमार आ ही जाएंगे तो सम्राट चौधरी का क्या जरूरत है? उसके बाद समझिए, लोग बाग कहता है कि नीतीश कुमार के पेट में दांत है। लोग बाग क्या ललन सिंह कहते हैं, तो ललन सिंह जब ये बात बोलते हैं तो सम्राट चौधरी का बयान याद करिए। विधान परिषद की बात बता रहे हैं आपको हम। विधान परिषद में नीतीश कुमार मजाक मजाक में हंसते हुए सम्राट चौधरी को बोल रहे थे कि अरे तुम कहां था हमको पता नहीं है क्या। सम्राट चौधरी खड़े होते हैं, मुख्यमंत्री की आंख में आंख डालते हैं और कहते हैं कि आप कहां थे हमको नहीं पता है क्या, और उठकर चले जाते हैं। सम्राट चौधरी को रोकने के लिए नीतीश कुमार कहते हैं अरे बाबू बैठ जाओ, हम मजाक कर रहे थे। लेकिन सम्राट चौधरी बात नहीं सुनते हैं। आपको लगता है कि नीतीश कुमार बतिया भूल गए होंगे? आपको लगता है कि सूबे के मुख्यमंत्री को आज नीतीश कुमार का रिकॉर्ड बनाया है कि कृष्ण बाबू से ज्यादा दिन तक मुख्यमंत्री बिहार के वो रह गए हैं, सत्रह साल बावन दिन। आप बताइए, मुख्यमंत्री होते हुए वो आदमी आपकी बात को सुन लिया, वो पागल है क्या? तो नीतीश कुमार सब बतिया को याद रखते हैं। सम्राट चौधरी बात को जानते हैं कि नीतीश बाबू को सब कुछ याद है। और अगर नीतीश कुमार फिर से भाजपा गठबंधन में आते हैं तो पहला नाश किसका होगा? सम्राट चौधरी का। किस बात का नाश? सम्राट चौधरी पर जो एक ताज लगा हुआ है कि अगर भाजपा सत्ता में आई तो मुख्यमंत्री यही बनेंगे। राधा मोहन सिंह से लेकर गिरिराज बाबू तक की बात बोल चुके हैं भरी सभा में कि सम्राट चौधरी ही तो है। तो सम्राट चौधरी जी को इस बात का डर है और वो डर यही है कि अगर नीतीश कुमार भाजपा में आए तो इनका वैल्यू फिर अब एक एमएलसी के बतौर रह जाएगा और एक मंत्री, उससे ज्यादा कुछ नहीं, बस यही बात है।
चलिए, दूसरा नाम ललन सिंह।
हाँ।
आपने कहा कि ललन सिंह कहते हैं कि नीतीश कुमार के पेट में दांत है और अब ललन सिंह को यह डर सताने लगता है कि कहीं नीतीश कुमार फिर से पलटी ना मार दे।
हाँ। सम्राट चौधरी से ज्यादा बर्बाद होंगे शशांक जी ललन सिंह। का है? नीतीश कुमार सरकार बदलने के बाद सवा साल होने वाला है सरकार बदले हुए, अगस्त में बदला था। सरकार बदलने के बाद पांच बार खुले मंच से यह कह चुके हैं कि ललने बाबू ना हमको बोले कि एनडीए छोड़ के महागठबंधन में चल जाइए, तो ललन बाबू भाजपा की नजर में आ गए हैं। सबसे ज्यादा अमित शाह और नरेंद्र मोदी पर कौन बोला है? वो है ललन सिंह। नीतीश कुमार कुछ नहीं बोलते हैं, वो खाली कहते हैं कि आप देखिए लिए ना कमुआ कौन किया है, गरियाता कौन है, उल्टा सीधा बोलता कौन है, हैसियत कौन नापता है, ललन बाबू। तो ललन सिंह बर्बाद इसलिए होंगे कि अगर नीतीश कुमार कॉम्प्रोमाइज करते हैं एनडीए से, वो जाते हैं भाजपा में, तो भाजपा वाला पहला शर्त रखेगा कि पहले ललन जी को साइड करिए, ललन जी को रखिएगा तो हम नहीं रहेंगे। अरे बाबू, अमित शाह से टक्कर, वो अमित शाह जिसको लोग कहता है कि जब क्रिकेट में इंडिया हार रहा होता है तो मीम बनता है कि everybody is busy watching the match and Amit Shah is busy buying the players. इसका मतलब समझते हैं आप? तो वो आदमी आपको नहीं भूला है। और जिस तरीके से गृह मंत्री का बेइज्जती लोग किए हैं, अगर नीतीश कुमार गलती से भी चले गए भाजपा में तो लल्लन बाबू का बर्बादी तय है। और लल्लन बाबू बर्बाद इसलिए होंगे कि नेतृत्व कर रहे हैं। नीतीश कुमार जब सरकार बदले तो बोले कि हम इन लोगों से राय मशवरा किए हैं और ये लोग हमको बोला है तभी हम गए हैं। तो आप समझ जाइए इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि नीतीश कुमार नहीं, ललन बाबू नहीं चाहते हैं कि नीतीश कुमार किसी भी हालत में एनडीए में जाए, और इसीलिए उनका दम फूलने लगता है। और वो जानते हैं कि गलती से भी अगर पासा पलटा, गलती से भी अगर नीतीश कुमार का मन डोला, वो पलट गए, तब ललन बाबू का राजनीतिक करियर समाप्त होगा। और अभी वो सबसे बड़े पद पर हैं, जदयू का राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार का मालिक के समान है। नीतीश कुमार के बाद तेजस्वी यादव और तेजस्वी यादव के बाद ललने सिंह हैं। तो ललन सिंह चाहेंगे कभी कि हम बर्बाद हो जाएं? जितना अमित शाह और मोदी को बोले हैं तो नीतीश कुमार तो बोले नहीं है, वो तो जा सकते हैं, उनका दरवाजा खुला हुआ है। अशोक चौधरी आज खुद बोल दिए, तो बर्बाद कौन होगा? ललन सिंह होंगे, बस यही बात है।
चलिए, तीसरा जिसका दम फूलता है नीतीश कुमार के बेहद करीबी, नीतीश कुमार के साथ रहने वाले उपेंद्र कुशवाहा पार्टी बनाकर अभी एनडीए में शामिल हुए हैं, उनका भी दम फूल रहा है।
हम्म। देखिए उपेंद्र कुशवाहा का बात क्या है समझिएगा। उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार के पास आए, उपेंद्र कुशवाहा को नीतीश कुमार ने बाइज्जत एमएलसी का पद दिया। उपेंद्र कुशवाहा ने अपनी पार्टी को मर्ज कर दिया जदयू में, आप समझिए आरएलएसपी को। अब इसके बाद क्या बचता है? इसके बाद बचता है कि वो नीतीश कुमार के पास ठीक से रहते। अगर वो रहते तो 24 और 25 में उनका ख्याल रखा जाता। ये वही उपेंद्र कुशवाहा है जो कसम खा रहे थे, बता रहे थे मांझी जी की तरह कि हम नीतीश बाबू को नहीं छोड़ेंगे।
और उपेंद्र कुशवाहा अपॉर्चुनिस्ट हैं, हिंदी में अवसरवादी। उनको मालूम चला गया कि देखिए तेजस्वी के नाम पर तो जीतेंगे नहीं, तेजस्वी यादव का मौका भी है तो तेजस्वी यादव का नाम लेते हैं, कहते हैं कि जंगल राज आ गया और नीतीश कुमार से कन्नी काट लेते हैं। उपेंद्र कुशवाहा यही किए हैं। अब अब समझिए, अब उपेंद्र कुशवाहा ये किए हैं तो उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार को कहते हैं, पता है क्या, कि उनका दिमाग खराब हो गया है, वो चीजों को भूलने लगे हैं, वो बिहार को बर्बाद करेंगे, वो हमको अपना राजनीतिक वारिस क्यों नहीं बना दिए। तो ये सब बात भाजपा के खिलाफ तो नहीं है, लेकिन नीतीश कुमार तो ये बात नहीं भूलेंगे। अब वही बात है, भाजपा के खिलाफ जो बोला भाजपा उसको बर्दाश्त नहीं करेगी, नीतीश कुमार के खिलाफ जो बोला नीतीश कुमार उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। और अगर नीतीश कुमार जाते हैं एनडीए में तो उपेंद्र कुशवाहा का तो भाई देखिए अपने मन से चुनाव लड़के जीतने वाला हाल तो है नहीं, वही हाल मुकेश सहनी का है, वही हाल चिराग पासवान का है। तो उपेंद्र कुशवाहा डिपेंडेंट है। अब डिपेंडेंट किस पे है, तो महागठबंधन पर तो है नहीं, महागठबंधन से लड़ चुके हैं, नीतीश कुमार को गाली दे चुके हैं, एक तरीके से राजनीतिक गाली कह लीजिए आप। तो कौन बचा, भाजपा। अब जब वो करेंगे गठबंधन तो नीतीश कुमार शर्त रखेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा को हटाइए, और उपेंद्र कुशवाहा कोई बहुत बड़े वोट बैंक के मालिक नहीं है, कुशवाहा समाज भी पूरा समाज उनको अपना नेता नहीं मानता है, और ये बात उपेंद्र कुशवाहा भी खूब अच्छे से जानते हैं, वो सिर्फ अवसर का फायदा उठाए हैं। और इसीलिए जब जब बात होता है कि नीतीश बाबू जाएंगे भाजपा में, उपेंद्र कुशवाहा का सांस ऊपर नीचे होता है, उनको लगता है कि सब खत्म हो जाएगा, उनको लगता है कि अब हम क्या करेंगे। और सवाल भी यही है कि वो क्या जीत सकते हैं अपने मन से चुनाव। उपेंद्र कुशवाहा को कुशवाहा नेता नहीं मानता है, बात खत्म, सांस ऊपर नीचे होना तय है।
चलिए, चौथा नाम है ऐसा नाम जो कि नीतीश कुमार के मतलब जुबान पर हमेशा रहता है और नीतीश कुमार उस नाम को कभी नहीं भूल सकते हैं।
हाँ।
आज नीतीश कुमार इतने कम विधायक के साथ खड़े हैं तो उस व्यक्ति का नाम है, उसका नाम है चिराग पासवान।
हम्म। देखिए, हम हमेशा कहते हैं कि तेजस्वी यादव के समानांतर अगर कोई युवा खड़ा है, उसके पास समय है, उसके पास तजुर्बा हो सकता है, उसके पास उम्र है, उसके पास विजन है, उसके पास सर्टिफिकेट भी है पढ़ाई का, विदेश घूमने का, तो वो आदमी का नाम है चिराग पासवान। चिराग पासवान के पास बहुत ज्यादा वक्त है और चिराग पासवान का ये वक्त खराब करेंगे नीतीश कुमार। अब कैसे समझ लीजिए आप, तो पहले बात बोल ही दिए, चिराग पासवान क्या किए 2020 में, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। चिराग पासवान कम से कम 15 सीट, माने 15 सीट हम दावा दे रहे हैं, है तो 25 सीट, लेकिन 15 सीट चिराग पासवान ने डायरेक्टली हरवा दिया नीतीश कुमार को। और बाबू नीतीश कुमार, हम फिर बोल रहे हैं, एक आदमी बिहार जैसे राज्य का 18 साल तक मुख्यमंत्री रह जाए, वो आदमी के काबिलियत पे अगर आप शक, शक कर रहे हैं और वो आदमी को आप कमजोर बुझ रहे हैं तो आप बुर्बक हैं। तो वो आदमी आपको इग्नोर किया हुआ है, पता है क्यों? इसीलिए कहे कि वो आदमी को अंदर से है कि छोड़ो ना, छोड़ो ना, लेकिन जिस दिन मौका मिलेगा उस दिन पार्टी टूटेगी। और चिराग तो खुद लगाते हैं इस बात का, दम भरते हैं आवाज की पशुपति पारस वाले कांड में नीतीश कुमार का ही हाथ था। भाजपा को तो आज तक नहीं बोले हैं। शुरू शुरू में याद करिए जब पार्टी टूटा था तो क्या बोल रहे थे कि हमको पता है कि कौन तोड़ा है।
बिल्कुल बिल्कुल। नीतीश कुमार घर खाली करवाने तक बोल दिए थे।
तो आप सोचिए, तो ये बहुत बड़ा बात है और ये बात सिर्फ और सिर्फ इसलिए है क्योंकि चिराग पासवान जानते हैं, अरे भाई हर बतिये में एयरपोर्ट पे उतरते हैं चिराग पासवान, आप पहला लाइन बोलबे करते हैं कि नीतीश कुमार इस देश को, इस राज्य को बर्बाद कर दिए, जिस आदमी से बिहार नहीं संभाल पाया वो देश क्या संभालेगा।
बिल्कुल।
एक बार तो बोल दिए कि नीतीश कुमार को अमेरिका का राष्ट्रपति बनना चाहिए। राष्ट्रपति वाले जब बात चल रहा था तो उनसे पत्रकार ने पूछा कि क्या आपको लगता है कि नीतीश कुमार भारत के राष्ट्रपति बन पाएंगे, तो कहते हैं कि उनको तो अमेरिका के राष्ट्रपति बनना चाहिए।
अमेरिका
ये बात नीतिश कुमार भूले नहीं है। इसीलिए सम्राट चौधरी, ललन सिंह, उपेन्द्र कुशवाहा और चिराग पासवान की जान हलक में अटकी रहती है राजनीतिक तौर पर कि अगर नीतीश कुमार भाजपा में गए तो ये लोग जितना बदजुबानी किए हैं, जितना आरोप लगाए हैं, जितना राजनीतिक नुकसान कराए हैं, सबका हिसाब होगा और हिसाब में ये चारों आदमी का बर्बाद होना तय है। इसीलिए देखिएगा आप, जब जब धुआं इस बात का उठता है कि नीतीश जी जाएंगे, तब तब ये लोग चुप हो जाते हैं, शांत।
चलिए, तो बिल्कुल, तो देखिए नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर सरकार बनाने वाले हैं और ऐसे में बिहार की राजनीति में अब ये खबर चल रही है और चार नेताओं का दम फूल रहा है और कहा भी जाता है कि नीतीश कुमार अपने दोस्त को कुछ समय के लिए भूल जाए लेकिन दुश्मन को नहीं भूलते। अब आगे देखिए क्या होगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें जनता जंक्शन।